गवर्नमेंट स्कूल्स में काफ़ी इम्प्रूवमेंट आया है। सरकार ने बायोमेट्रिक सिस्टम लगवा के अटेंडेंस इंश्योर करी है कि टीचर्स आएँ वहाँ पे और पढ़ाएँ।
बिजली भी में भी सुधार हुआ है, सड़क में भी सुधार हुआ है और सबसे ज़्यादा मेन है प्रशासन में। वह काफ़ी सुधार हुआ है, गुंडागर्दी ख़त्म हुई है।
गवर्नमेंट के बाद से मुझे कोई भी एजुकेशन सेक्टर में एक कोई बहुत बड़ा अचीवमेंट बिल्कुल नहीं दिखता।
गवर्नमेंट का जो है वह इतनी महँगाई इन्होंने बढ़ा दी। अच्छे दिन की इंतज़ार करते करते हम लोग थक चुके हैं कि अच्छे दिन आएँगे, लेकिन गैस सिलेंडर देखिए और भी बहुत सी सामानों में इतनी महँगाई बढ़ा के रख दी है। सारे घर का बजट फेल करके रख दिया है।
नमस्कार, मैं हूं सुधीर शर्मा और आप देख रहे हैं UP Tak. उत्तर प्रदेश सरकार को चार साल चार महीने हो चुके हैं। सरकार ने बड़े-बड़े वायदे किए और दावे किए। बिजली, पानी, सड़क सुरक्षा, महिला सुरक्षा, चिकित्सा, किसानों के लिए बहुत कुछ किया है। हम दावे और हकीकत जानने के लिए आप पहुंचे हैं चूड़ियों के विश्वविख्यात शहर फिरोजाबाद में, जहां हम लोगों से जानेंगे कि हकीकत क्या है, लोग क्या कहते हैं उत्तर प्रदेश सरकार के बारे में, yogi adityanath की सरकार के बारे में। आइए जानते हैं। बहुत सारे शहर के बाशिंदे हमारे साथ मौजूद हैं। शुरुआत करते हैं एक छात्र से। क्या नाम है आपका?
स्पर्श जैन।
स्पर्श जी, चार साल चार महीने लगभग होने को हैं, आप क्या समझते हैं सरकार का ये कार्यकाल कैसा रहा?
सरकार का कार्यकाल अपने जो वायदे उन्होंने किए थे वो पूरे तो नहीं करे सारे, कुछ वायदे पे सरकार ने काम किया है। जैसे गवर्नमेंट स्कूल्स में काफ़ी इम्प्रूवमेंट आया है। सरकार ने बायोमेट्रिक सिस्टम लगवा के अटेंडेंस इंश्योर करी है कि टीचर्स आएँ वहाँ पे और पढ़ाएँ। लेकिन लॉकडाउन के कारण कुछ बच्चों को बहुत दिक्कत आई है एजुकेशन की वजह से, क्योंकि सबके पास मोबाइल नहीं है, डिवाइस नहीं है, नेट नहीं है। तो उस क्षेत्र में शायद से सरकार कुछ और भी कर सकती थी जिससे बच्चों को और एजुकेशन मिल पाए।
छात्रों को अभी निराशा नहीं है, लेकिन सरकार को कुछ और करने की ज़रूरत है। आइए और लोगों से बात करते हैं। क्या नाम है आपका?
डॉक्टर मयंक भटनागर।
मयंक जी, आप पूरा एक इंटर कॉलेज चलाते हैं, क्या परेशानी है? और दूसरी बात यह, सरकार ने बहुत दावे किए हैं, चार साल चार महीने में बहुत कुछ हो गया, क्या-क्या हुआ है?
देखिए, किसी भी देश का जो बैरोमीटर और मापदंड अगर हम किसी प्रगति का जब हम नापते हैं तो ज़्यादातर जितने भी वेस्टर्नाइज्ड और डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं उनका बैरोमीटर शिक्षा होता है। शिक्षा ही आपको रोज़गार दिलाता है, रोज़गार से ही आप आय अर्जित करते हैं और पर कैपिटा इनकम और नेशनल इनकम उसी से बनती है। इस गवर्नमेंट के बाद से मुझे कोई भी एजुकेशन सेक्टर में एक कोई बहुत बड़ा अचीवमेंट बिल्कुल नहीं दिखता। जब से कोविड आया है तब से तो बिल्कुल शिक्षा का सर्वनाश होकर रह गया।
बाकायदा शिक्षा ये मंत्री और प्रशासन के सारे लोग ऑनलाइन एजुकेशन को बहुत तारीफ़ करते हुए नहीं थकते। कहते हैं ऑनलाइन एजुकेशन चल रही है, छात्र सीख रहे हैं। मैं पुरजोर विरोध करके क्लियर बताता हूं कि ऑनलाइन शिक्षा बिल्कुल व्यर्थ है। गुरु शिष्य परंपरा भारत की एक स्वर्णिम इतिहास रहा है, लेकिन उसके बाद जिस तरीके से शिक्षा का नाश किया गया है, ऑनलाइन शिक्षा से आजकल बहुत छोटे-छोटे विद्यार्थी कई और साइट्स पे डाइवर्ट होके अपने आप को बिल्कुल एक अलग दुनिया में ले जा रहे हैं।
ये शिक्षा की नीति से थोड़ा सा सहमत नहीं है। आइए और बात करते हैं, हमारे संग महिलाएं भी हैं, इनसे जानते हैं कि योगी का साढ़े चार साल का लगभग कार्यकाल कैसा रहा। क्या नाम है आपका?
जी जी मोना चौहान।
मोना जी, आप क्या करती हैं और आपको कैसा महसूस हो रहा है चार साल चार महीने में सरकार ने जो वायदे किए वो पूरे हुए हैं क्या?
जी मैं एक अध्यापिका हूँ और छोटे बच्चों को पढ़ाती हूँ। ऑनलाइन स्टार्ट करी हैं जो क्लासेस, उससे छोटे बच्चों को तो बहुत ही परेशानी है, क्योंकि छोटे बच्चे का सबसे पहला सबक यही होता है कि वो स्कूल जाना सीखे और अपनी बातों को वो एक दूसरे से कहना सीखे। वो पहली बात तो ऑनलाइन में वो ना माएँ इतनी देर उनके संग बैठ सकती हैं, तो उनका तो बहुत ही ज़्यादा नुकसान हो रहा है। छोटे बच्चे बड़े परेशान हैं और अ, कुछ जगहों पे नेट वगैरह नहीं पहुंच पाता, तो पढ़ाई में भी काफ़ी नुकसान हो रहा है।
चलिए और महिलाएं से बात करते हैं। क्या नाम है आपका?
आरती शर्मा।
आरती जी, आपको कैसा लग रहा है? सा-, साढ़े चार साल लगभग सरकार के होने वाले हैं, अब 2022 में चुनाव होंगे, कैसा रहा ये कार्यकाल?
कार्यकाल गवर्नमेंट का जो है वह इतनी महंगाई इन्होंने बढ़ा दी। अच्छे दिन की इंतज़ार करते करते हम लोग थक चुके हैं कि अच्छे दिन आएंगे, लेकिन गैस सिलेंडर देखिए और भी बहुत सी सामानों में इतनी महंगाई बढ़ा के रख दी है, सारे घर का बजट फेल करके रख दिया है। तो इसलिए बहुत अच्छी नीति तो नहीं कह सकते, ठीक है, लेकिन गवर्नमेंट है, अपना कार्य कर रही है, तो और, और आगे इंतज़ार देखते हैं कि क्या कर सकते हैं।
हमारे संग श्रमिक नेता हैं। मैं यहाँ आपको बता दूं कि फिरोजाबाद में तीन लाख श्रमिक काम करते हैं। हर तीसरा शख्स चूड़ी के कारोबार से जुड़ा है। हर समय चूड़ी के कारोबार में परेशानी रहती है। आइए श्रमिक नेता से जानते हैं कि क्या इनकी परेशानी है और पिछले साढ़े चार साल में सरकार ने क्या नहीं किया। क्या नाम है आपका?
भूरी सिंह यादव नाम है। मैं कांच उद्योग क्रांतिकारी मजदूर संघ का महासचिव हूँ। और यहाँ फिरोजाबाद में साढ़े चार साल में मजदूरों के साथ जो व्यवहार हुआ है वो आज तक नहीं हुआ। मजदूरों से दस दस घंटे ग्यारह ग्यारह घंटे काम लिया जा रहा है। उन्हें न्यूनतम मजदूरी जो सरकार द्वारा निर्धारित न्यूनतम मजदूरी दी जाती है वो भी किसी मजदूर के पास नहीं दी गई है। अभी अभी जो हड़ताल चल रही है चूड़ी जुड़ाई श्रमिकों की, उन्हें भी न्यूनतम वेतन के आधार पर नहीं दिया जाता है और आए दिन हड़तालें होती रहती हैं। यहाँ का मजदूर विशेष परेशान है। पूरा उद्योग बर्बादी के कगार पर खड़ा कर दिया है। यहाँ के श्रम अधिकारियों की, जिला प्रशासन की बहुत बड़ी कमी है। वो मजदूर नेताओं की और मजदूरों की समस्याओं को सुनते ही नहीं है। बार बार लेटर देने के बाद भी कतई उस पर संज्ञान नहीं लिया, नहीं लिया जाता है।
विकास की बात करें तो हम फिरोजाबाद के ऐतिहासिक गांधी पार्क में खड़े हैं। हालत ये है कि ये पार्क भी पूरा उजड़ा हुआ है। आइए कुछ और लोगों से जानते हैं कि सरकार ने विकास के वायदे तो किए, हकीकत में क्या है। क्या नाम है आपका?
नमस्कार सर, मेरा नाम नीतिका उपाध्याय है और मैं यहाँ फिरोजाबाद शहर से एक स्कूल संचालक हूँ। और मेरे मुद्दे तो सर प्रदेश सरकार के लिए वैसे काफ़ी हैं। मैं अगर अपने सेक्टर से बोलूँ तो शिक्षा के क्षेत्र में तो हमें सरकार की तरफ से कुछ ऐसा नया दिखाई नहीं कि लगता कि सरकार का कुछ अद्भुत प्रयास था। और कोरोना टाइम से तो सभी स्कूल संचालक काफ़ी पीड़ित हैं। अगर सारी चीज़ें सशर्त या किसी प्रोटोकॉल के साथ अगर खुल सकती हैं तो सरकार को कुछ तो सोचना चाहिए, क्योंकि कितने लोगों को भी इससे बेरोज रोजगार मिलता है। आप ये समझिए तो लोग जो बेरोजगारी की तरफ बढ़ रहे हैं, जाने कितने शिक्षक और कितने आयाएँ और ये कितने फोर्थ क्लास सेक्टर से जो लोग होते थे, बस बस चालक होते थे, जो ये जो कुछ है वो बेरोजगार होते जा रहे हैं। यहाँ आप इस स्थिति में ले लीजिए, जो महंगाई इतनी बढ़ चुकी है, क्या ऐसी महंगाई में इस समय लोगों का इस हालात को सफ़र कर पाना आसान है? मतलब लोग किचन में एक तेल जैसी चीज़ के लिए सफ़र कर रहे हैं, गैस सिलेंडर इतना महंगा हो चुका है, पहले सब्सिडी देना फिर उसको ख़त्म कर देना, ये सब कहाँ है? और विकास के आधार पे तो शहर की क्या हालत है, हम जिस जगह खड़े हैं वहाँ हज़ारों गड्ढे, जिस जगह खड़े हैं वहाँ कीचड़ का माहौल है, बरसाती पानी स्तर का ये हाल होता है। तो शायद हम इस सरकार से तो संतुष्ट नहीं हैं।
ये है एक महिला का हाल। हम उद्योगपतियों से मिलते हैं, कांच के कारोबारियों से। मैं आपको बता दूं, 200 करोड़ रुपए का सालाना एक्सपोर्ट किया जाता है केवल फिरोजाबाद से। साढ़े चार साल में इनकी ज़िंदगी में क्या बदलाव आया है, इन्हीं से जानते हैं। क्या नाम है आपका?
मनोज गुप्ता नाम है।
मनोज जी, साढ़े चार साल सरकार को लगभग पूरे हो गए, चार साल चार महीने क्रॉस हो गए हैं। क्या लगता है क्या बदलाव दिखा है? बिजली, पानी, सड़क सुरक्षा, कुछ हुआ है क्या?
नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। बिजली भी में भी सुधार हुआ है, सड़क में भी सुधार हुआ है और सबसे ज़्यादा मैंने है प्रशासन में वह काफ़ी सुधार हुआ है, गुंडागर्दी ख़त्म हुई है। भाई योगी जी ने हमारे लिए जो काम बनाया, व्यापारियों का साथ दिया, उसमें उन्होंने बहुत सहयोग किया है। इसलिए हम आज खुले दिल से या खुले मन से व्यापार कर सकते हैं। इतनी गुंडागर्दी नहीं है, ये सब चीज़ नहीं है जो पहले थी वो अब नहीं है। तो इसलिए अब व्यापारी थोड़ा खुला कर सकता है, परेशानी तो है ही है। भाई मैं योगी जी से के माध्यम से मोदी जी से कहना चाहूँगा कि जो आपने ये गैस पे पैसे बढ़ाए हुए हैं, पेट्रोल पे और डीजल पे बढ़ाए हुए हैं, ये आपको आगे परेशानी दे होंगे। तो इसलिए इस संबंध में संज्ञान लेते हुए इन पर विशेष ध्यान रखा जाए और उनके रेट नीचे किए जाएँ।
आप बाहर से आए हैं, फिरोजाबाद से व्यापार करते हैं, गुजरात से आए हैं, आपको फिरोजाबाद में पिछले साढ़े चार सालों में कुछ बदलाव दिखता है क्या?
ऐसा है कि पहले यहाँ पे गुंडागर्दी खूब थी, जब हम घूमने आते थे रात को निकल नहीं सकते थे। आज कुछ दिन में भी क्या रात को बारह बजे भी हम निकल सकते हैं, हमारी फैमिली लेके, तो कुछ दिखाई नहीं देता। अब गुंडागर्दी है यहाँ पे, माहौल अब अच्छा दिखता है, घूमने लायक है योगी जी के राज में।
कांच के कारोबारी हैं, कारखाना चलाते हैं, उद्योग धंधे की क्या स्थिति वर्तमान में है ये खुद बताएंगे। क्या नाम है आपका?
संजय जैन।
संजय जी, इस समय जो कांच का उत्पादन करते हैं उनकी स्थिति क्या है?
कांच के उत्पादन में दिक्कत तो बहुत आ रही है क्योंकि कोरोना काल चल रहा है, बाहर सब जगह लॉकडाउन लगा हुआ है, फिर भी योगी सरकार ने बहुत अच्छे काम किए हैं और जो वो ऊपर से काम आ रहे हैं सारे कामों को जो अमली जामा पहनाया जा रहा है, सुरक्षा का अच्छा माहौल है। दिक्कत सिर्फ एक ही जगह आ रही है क्योंकि पेट्रोल डीजल महंगा हो रहा है, जिससे महंगाई बढ़ रही है। फिर भी हमने पूरे लॉकडाउन में निरंतर फैक्ट्री चलाई है, चला रहे हैं, मजदूरों को वर्क काम दे रहे हैं।
कोई ऐसी बात जो आप योगी जी से कहना चाहेंगे?
वही से एक ही बात कहनी है, इसे कुटीर उद्योग के लिए कुछ नहीं किया उन्होंने। उन्हें कुटीर उद्योग के लिए कुछ ना कुछ सोचना चाहिए, करना चाहिए, क्योंकि चूड़ी उद्योग इस समय पिछड़ता जा रहा है और काफ़ी परेशानी झेल रहा है।
सरकार तो कहती है वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के तहत फिरोजाबाद का माल बेचा जा रहा है।
नहीं, बेचा तो जा रहा सही है, चूड़ी पुरानी बनती है, लेकिन चूड़ी पर टैक्स है, गैस बहुत महंगी है, लेबर बहुत महंगी हो गई। अभी अभी पच्चीस परसेंट बढ़ाया है जुड़ाई पे योगी गवर्नमेंट ने, जुड़ाई बहुत महंगी हो गई है, हड़ताल चल रही है, दिक्कत तो आ रही है, लेकिन फिर भी हम लोग मोदी सरकार से, योगी सरकार से बहुत खुश हैं।
ये था फिरोजाबाद का सूरत हाल। कई स्कूल संचालकों से बात हुई तो उनका ये भी कहना है कि उनसे उस समय का बिजली का बिल और हाउस टैक्स भी लिया जाता है जब डेढ़ साल से स्कूल कॉलेज बंद हैं। सरकार को अभी इस ओर भी ध्यान देना होगा। सुधीर शर्मा, फिरोजाबाद, UP Tak।